ओम साई राम, कैसे हैं आप लोग? I hope सब ठीक होंगे। आज जो मैं वीडियो बनाई हूँ बहुत ही ख़ास है। बहुत लोग को मतलब समझ आएगी कि हमें अपनों की मदद क्यों करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। जब हमारे अपने तकलीफ़ में होते हैं, परेशान होते हैं, तो क्या हमें अपनों को छोड़ देना चाहिए या अपनों को मदद करनी चाहिए? मैं कुछ एग्जाम्पल भी देने की कोशिश करूँगी। बाकी मैं, मुझे जो समझ है या औरों को जो मैं देखती हूँ कि वो अपनों को क्यों मदद करते हैं, वो सब मैं आज आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले देखिए, कोई भी इंसान ये तो नहीं चाहता है कि हमें तकलीफ़ हो, कोई प्रॉब्लम हो, लेकिन ज़िंदगी का नाम ही है समस्या, चाहे थोड़ा किसी को कम चाहे किसी को ज़्यादा, समस्या तो देखिए आती है। तो कभी भी ये सोच के तो करना ही नहीं चाहिए कि मदद नहीं करना चाहिए कि भाई हमें समस्या नहीं है, हमें हमारी लाइफ बहुत ही अच्छी है, हम दूसरों को मदद नहीं करेंगे। ये सोच तो देखिए होनी नहीं चाहिए। और सबसे बड़ी बात, हमें क्यों मदद करनी चाहिए, तो भगवान ने जो हमारा एक अनोखा रिश्ता बनाया है तो कुछ सोच समझ के बनाया है, क्योंकि आप पूरी दुनिया से मदद तो नहीं ले सकते हैं जब प्रॉब्लम होता है। जब सच में जो हमारे ख़ास रिश्ते होते हैं, बिल्कुल क्लोज के जो रिश्ते होते हैं, जो जिनको हम ब्लड रिलेशन कहते हैं, आजकल तो देखिए लोग ब्लड भी डोनेट करते हैं, लेकिन हमें उनसे ज़रूर उम्मीद एक दूसरे को करनी चाहिए। उम्मीद क्या, मतलब करनी ही करनी चाहिए, चाहे आपको कोई मदद मांगे या नहीं मांगे, आ, मतलब रिश्ता भगवान ने बनाया है तो मदद करनी चाहिए। दूसरा ये है कि एक इंसानियत भी निभानी चाहिए कि भले आज हम ठीक हैं, आ, मतलब कल हमें किसकी ज़रूरत पड़ जाएगी कुछ पता नहीं है। तो इस नाते जो एक इंसानियत होती है, खून का रिश्ता तो है ही, लेकिन सबसे पहले खून के रिश्ते से भी बढ़ के एक इंसान हम लोग को भगवान ने बनाया है। और ये सोच के कि भगवान के बंदे हम लोग हैं, भगवान के बच्चे, जैसे मैं हूँ वैसी हमारे आस पड़ोस या जो भी हमारे रिलेटिव है, फ्रेंड है, वो भगवान के बच्चे हैं। तो ये सोच के हमें मदद करनी ही चाहिए। तीसरा ये है कि मतलब अगर आप नहीं भी मदद करना चाहते हैं, कुछ लोग क्या होते हैं कि मतलब शौक़ से नहीं करना चाहते हैं, लेकिन लोग क्या कहेगा, समाज क्या कहेगा, आज अगर हम तकलीफ़ में किसी को साथ नहीं देंगे, मदद नहीं करेंगे तो लोग क्या कहेगा, समाज क्या कहेगा। तो ये जो डर है वो इंसान को डर भी होना चाहिए, क्योंकि डर के बिना भी मतलब ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं होती है। डर के बिना इंसान सच में बहुत सारी गलतियाँ कर जाती है कि मुझे किसी से डर नहीं है, जो मैं चाहूँ वो करूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लोग क्या कहेगा मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। मुझे अगर किसी से रिश्ता नहीं रखना है, किसी को मदद नहीं करना है तो नहीं करना है। कुछ ऐसे लोग भी हो जाते हैं, जब अपना वक्त उनका आता है तो सही बोलूँ, कहते हैं ना, गधे को भी ऐसे लोग बाप बना लेते हैं। और अपना काम जब निकल जाता है, चाहे पैसे से, चाहे शरीर से, चाहे जो भी चीज़ कहिए, ऐसी बात नहीं है कि जब से इंसान जन्म लिया है, ऐसे लोग की मैं बात कर रही हूँ कि उनको मदद की ज़रूरत ही नहीं पड़ा है, ऐसे ईगो वालों की। और वो ऐसे ईगो वाले जो इंसान होते हैं धरती पे, उनको ये लगता है कि जब तक मैं धरती पे रहूँगा तो मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी की भी नहीं, मेरे फैमिली में किसी की मदद की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे ईगो वाले भी धरती पे आसपास में आपको बहुत लोग मिल जाएंगे। तो ये घमंड भी देखिए नहीं दिखाना चाहिए और थोड़ा सच में डर होना चाहिए कि भाई लोग क्या कहेगा। आज हम अपने अगर खून के रिश्ते को नेगलेक्ट कर रहे हैं, मदद नहीं कर रहे हैं, तो लोग क्या कहेगा। और सबसे बड़ी बात ये है, अगर आप किसी से डर नहीं है, आप सच में आपकी इच्छा शक्ति ख़त्म हो गई है, सच में आप किसी अपनों से रिश्ता नहीं रखना चाहते हैं, तो एक जो ऊपर वाला है, भाई इतना भी घमंड कोई मत अंदर रखना चाहिए कि ऊपर वाले से भी डर ना लगे। कम से कम इतना तो इंसान को ज़रूर डरना चाहिए कि आज अगर हम अपनों को मदद नहीं करेंगे, आज अगर हमारे अपने परेशान हैं, सबको पता है कि कोई परेशानी जानबूझ के नहीं लाता है, अचानक हो जाता है, तो आज अगर हम नहीं मदद करेंगे तो ऊपर वाला देख रहा है और ऊपर वाले के पास एक एक का हिसाब होता है। अगर कोई अच्छा काम करता है तो भी उनके पास हिसाब होता है, या या कोई गलत काम करता है वो भी हिसाब होता है। या ये सबसे बड़ा जो आजकल के डेट में जो लोग पाप कर रहे हैं कि जानबूझ के अपने को मतलब नज़रअंदाज कर रहे हैं और वो सोच रहे हैं कि हम अगरबत्ती जला के, पूजा करके, हवन करके बस हम अपने अपने परिवार को सिक्योर कर लेंगे और हमारे ज़िंदगी में कोई भी ग्रह आएगा ही नहीं, कोई भी प्रॉब्लम होगा ही नहीं। और इसलिए हम अपनों का, अपने खून के रिश्ते को मतलब तौहीन करते हैं, बर्बाद कर देते हैं। बस उनको लगता है कि हम भगवान के शरण में हैं, पूजा पाठ करेंगे, हमें कुछ नहीं होगा और इसलिए हमें किसी को मदद भी नहीं करनी है। तो मैं उन लोगों से कहना चाह रही हूँ कि भाई भगवान ये नहीं कहता कि भाई मुझे पूजा करो, मुझे अगरबत्ती जलाओ। अगर आप अगरबत्ती भी नहीं जलाएंगे, पूजा भी नहीं करेंगे, लेकिन आपको जो अपनों के बीच में जो रखा गया है, भगवान ने जो रखा है, तो ऐसा ही नहीं रखा है। भगवान ने जो ये अनोखे अनोखे रिश्ते जो बना के भेजे हैं, वो इसलिए भेजे हैं क्योंकि बार बार भगवान नहीं आते, बार बार भगवान नहीं आते मदद करने के लिए। आप लोग को ही राइट दिए हैं, अधिकार दिए हैं कि भाई जो भी समस्या हो एक दूसरे को हेल्प करके अपनी समस्या को सुलझा लो।
लेकिन ऊपर वाला अच्छे से देख रहा है कि आप सच में कितना ईमानदारी निभा रहे हैं। खासकर उस इंसान को जो इंसान आपको सच में वक्त रहते पैसे से, शरीर से, समय से, हर एंगल से अगर मदद किया है और आज क्योंकि आप उस काबिल हो गए हैं क्योंकि आपको किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है, तो आप अगर ये घमंड में रह रहे हैं कि भाई आज मेरे पास सब कुछ हो गया है, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, ये सोच के अगर आप सामने वाले को मदद नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अब सामने वाला तो भाई खुद ही लाचार हो गया, पहले हर चीज़ से समर्थ था, इसलिए आपने उसको यूज किया, आपने मतलब बहुत डस्टबिन की तरह आपने यूज किया, पैसे से, शरीर से, जो चाहा आपने उसको मदद मदद ले लिया। आज जब उसकी बारी आई है तो आप इसलिए बस उसका हाथ छोड़ रहे हैं, उसकी कोई गलती नहीं है आपके रिलेटिव की, बस ये गलती है क्योंकि आपके पास भगवान ने आपको सब कुछ दे दिया। तो ये मत सोचिए कि आज आपके पास पैसे हैं, रुतबा है, सब कुछ है, इसलिए आप रिश्ता को तोड़ रहे हैं या मजबू मतलब अगर कोई सामने वाला सच में परेशान है, तकलीफ़ में है, तो आप मदद नहीं कर रहे हैं। क्योंकि देखिए तराजू भले ही जिस जिसको आप नेगलेक्ट कर रहे हैं, जिसको आप मदद नहीं कर रहे हैं, जो रिश्तेदार को आपकी मदद की ज़रूरत है, नहीं कर रहे हैं, तो वो तो शायद बद्दुआ कुछ नहीं देगा क्योंकि उसके बस में कुछ नहीं है, क्योंकि वो तो खुद ही परेशान है अपने लाइफ में कि भाई वो अपनी जो समस्या है उसको कैसे सॉर्ट आउट करे। लेकिन ऊपर देखिए हर जगह कैमरा लगा हुआ है और वो ऊपर वाला अपने आप देखिए ऐसे भक्तों का, ऐसे इंसान का बदला वो अपने आप ही लेते रहेगा कि आप आप समर्थ थे, आप समर्थ थे, लेकिन आपने जानबूझ के उस रिलेटिव को, उस फ्रेंड को आपने मदद नहीं किया, खासकर उस रिलेटिव को जिसने आपको हर टाइम पे मदद किया, जब जब आपको ज़रूरत था तब तब मदद किया। लेकिन आज आप नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपको लगता है कि समय बहुत ही बलवान है और आज मैं बहुत ही बलवान हो गया हूँ, बहुत ही ताकतवर हो गया हूँ, बहुत ही धनवान हो गया हूँ, मुझे आगे किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे लोग की अगर आप तौहीन कर रहे हैं तो कुछ नहीं, आजकल बहुत लोग कहते हैं कि भैया कोई भी बद्दुआ नहीं देता है और बद्दुआ देखिए लगता भी नहीं है। अगर आपने गलत नहीं किया है तो देखिए कोई बद्दुआ नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप सच में बार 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 गलती कर रहे हैं तो बस एक ही चीज़ याद रखिए, जो चीज़ आप अपनों को दे रहे हैं ना, सच में बस ध्यान रखिएगा, जितना आप दे रहे हैं तो ऊपर वाला सच में एक ऐसा वक्त आएगा कि डबल डबल ट्रिपल आपको मिलना ही मिलना है। अगर आप किसी के साथ अच्छा कर रहे हैं तो वो भी आपको मिलेगा ही मिलेगा, चाहे आप लीजिए या नहीं लीजिए, आपको किसी न किसी रूप में आपका भला होगा ही होगा। लेकिन अगर आप सच में किसी को गलत कर रहे हैं तो सामने वाला जिसके साथ आप गलत कर रहे हैं वो आपको बददुआ तो नहीं देगा, लेकिन ऊपर वाले आपको ब्याज सहित डबल ट्रिपल देगा ही देगा। तो वीडियो बनाने का मेरा बस यही मकसद है। अगर अभी तक आप ऐसा कर रहे हैं, धोखेबाजी कर रहे हैं अपनों के साथ, तो आज से ही छोड़ दीजिए, क्योंकि मेरा जो भी वीडियो है, मैं कोई आ, किसी की वीडियो देख के या थ्योरी याद करके मैं वीडियो नहीं बनाती हूँ। जो भी वीडियो बना रही हूँ मैं प्रैक्टिकल बना रही हूँ। तो मैं बार बार कहती हूँ, सच में कर्मा लौटता है, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त कर्मा लौटता है। चाहे आपने गलती किया है तो आपके अपनों पे पड़ेगा, आपके सच में आपके बच्चों पे पड़ेगा। सच में अगर आपने किसी के दिल दुखाया है, किसी को छला है, किसी को धोखा दिया है अपने बच्चे की खातिर, तो भी वो आपके साथ गलत होगा ही होगा, इसमें कोई भी शक नहीं है। तो इसलिए आज से आप छोड़ दीजिए ये सब गलत काम करना, और जो भी हो सके अपने समय रहते हुए आप अपनों को समझिए। क्योंकि मैंने आज आजकल ये देखा है कि कुछ लोग का ना ट्रेंड हो गया है, अगर सच में कुछ पैसे वाले हो गए हैं तो वो क्या करते हैं कि मतलब अगर कोई कमज़ोर हो गया है, पैसे से छोड़िए, शरीर से छोड़िए, अगर मान लीजिए शरीर से अगर किसी को तकलीफ़ है, जानते हैं सब, मतलब आजकल तो जैसे मान लीजिए शादी पार्टी अगर किसी का फंक्शन होगा, मैंने पहले भी वीडियो बनाई है और मैं रियल बनाती हूँ कि अगर आपके अपनों का शादी है, फंक्शन है, कोई भी अगर आप खुशी का पल है, तो वो आपको आपके यहाँ मतलब फुल छुट्टी लेके आएंगे, दूर दूर तक जाएंगे, ट्रेन खर्चा, एरोप्लेन खर्चा और जो भी खर्चा है लेनी देनी बहुत अच्छे से करेंगे। उनको लगता है बस यही ज़िंदगी है, क्योंकि जो जो भी रिलेटिव है वो मतलब बस खुशी का ही पल उनके साथ होना है, इसलिए वो ऐसे रिश्तेदार से रिश्ता तो बड़े अच्छे से निभा लेते हैं जिनके घर में खुशियाँ हैं। लेकिन वही रिश्तेदार अगर दुख में तकलीफ़ में आ जाते हैं तो उन उनके लिए छुट्टी लेना, उनको सपोर्ट करना, पैसे से तो दूर की बात रही, समय देना भी ज़रूरी नहीं समझते हैं। तब लोग कहते हैं कि भाई हमारा जॉब है, जॉब कैसे छोड़ सकते हैं, या अगर ब्लड डोनेट की बारी आएगी तो भाई मतलब जो भी हम लोग खाते पीते हैं, हमारा जो शरीर है वो हम किसी के ब्लड डोनेट करने के लिए तो नहीं खाते पीते हैं।
मतलब इनडायरेक्टली या डायरेक्ट यही कहना चाहेंगे कि भाई हम दुख में साथ नहीं हैं। एक तो ये डायरेक्ट मतलब बोलेंगे भी नहीं, किसी से किसी से कहलवाएँगे कि भाई हमें तो बताया नहीं तो हम क्या मदद करते। जबकि देखिए पता सभी को है। लोग पता है आजकल कितना नीचे गिर गए हैं कि सामने वाले, मैंने तो यही सुना था कि दुख तकलीफ़ ढोल बजा के नहीं बताई जाती है। अगर एक किसी को पता चल जाता है कि भाई उनके यहाँ दुख तकलीफ़ हुआ है तो दस लोग अपने आप इकट्ठा हो जाते हैं कि मतलब भाई चलो हम मदद करते हैं, मदद करने से उनका दुख थोड़ा सा कम हो जाएगा। लेकिन आजकल उल्टा है आ, मतलब खुशी में अगर एक बार भी किसी ने बोल दिया तो वो बड़े आराम से तैयार होके भले रिश्ता जैसा भी होगा लेकिन दुनिया को दिखाने के लिए आ, अंदर से खोखला रिश्ता है, ये जान लीजिए। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि जिनके साथ खुशियाँ रिश्ता निभा रहे हैं बहुत ही अच्छा रिश्ता है, खोखला रिश्ता है। लेकिन आजकल सोशल मीडिया का चलन चल गया है तो लोग अपना फ़ोटो डालने के लिए, वीडियो डालने के लिए, दुनिया को दिखाने के लिए कि देखो मेरा रिश्ता उनसे कितना अच्छा है, जबकि अंदर से एक दूसरे से नफ़रत, एक दूसरे से नफ़रत करते हैं, एक दूसरे को देखना नहीं चाहते हैं। लेकिन फिर भी लोग जाएँगे, फ़ोटो खिंचाएँगे, डांस करेंगे, एंजॉय करेंगे और सोशल मीडिया पे डाल देंगे कि देखो हमारा रिश्ता कितना अच्छा है। खोखला, सच में आजकल ऐसे बनावटी रिश्ता हो गया है। लेकिन जहाँ सच में मदद की ज़रूरत होगी वहाँ वो चाहेंगे कि भाई हमें कार्ड छपवा के दो, हमें स्पेशल फ़ोन करो, हमें स्पेशल बार बार गिड़गिड़ाओ, हमें मदद की ज़रूरत है, हमें मतलब मदद की ज़रूरत है। उनको हर एक एक बंदे को जाके आप बोलिए कि भाई मुझे मदद की ज़रूरत है, मैं भीख मांगती हूँ, मतलब मेरे लाइफ में जो प्रॉब्लम है उसका आप लोग सॉर्ट आउट कर दीजिए, क्योंकि आप लोग के बिना हमारी लाइफ ख़त्म हो रही है, हम लोग बर्बाद हो रहे हैं, आप लोग अन्नदाता हैं, आप लोग भगवान हैं। इस टाइप की सोच लोगों की घटिया हो गई है कि जब तक हमारे पास गिड़गिड़ाएगा नहीं पैसे के लिए या समय के लिए, या बोलेगा नहीं कि भाई हमें ब्लड की ज़रूरत है, हमें पैसे की ज़रूरत है, हमारे साथ हॉस्पिटल चलिए, हमारे अपनों को बचा लीजिए, मतलब इतनी अहंकार लोगों में हो गया है, इतनी घमंड हो गया है लोगों में कि मतलब जानबूझ के डायरेक्ट चाहता है कि हमें आके बोले। और अगर सच में किसी वजह से आप थक गए चारों तरफ से, अगर किसी से आपने सच में बोल भी दिया कि भाई सच में आ, हम लोग का बुरा हाल हो रखा है और हमें मदद की ज़रूरत है, तो सही बोलूँ।
ऐसे लोग सही बोलूँ तो वो एक बार में भी मदद नहीं करने को तैयार, वो फिर इंतज़ार करते हैं कि हमें बार-बार बोले। मतलब आप डॉक्टर अगर आप बीमार हैं, आपके फैमिली वाले किसी को मेजर प्रॉब्लम हो गया है तो वो आपका ध्यान उधर नहीं होनी चाहिए इलाज की तरफ। मतलब आपका चारों तरफ ये ध्यान ऐसे लोग भटकाने की कोशिश करते हैं कि इलाज से ज़्यादा हमें भगवान समझो, पूजा पाठ से ज़्यादा रिश्तेदार को आप हाथ जोड़िए, रिश्तेदार को आप जा जा के बोलिए, भाई मुझे मदद कर दो, मुझे गाड़ी की ज़रूरत है, मुझे मतलब समय की ज़रूरत है, मेरे साथ कोई हॉस्पिटल चलिए, मेरे मेरे बच्चे को देख लीजिए। अगर मान लीजिए आप अकेले लेडीज़ हैं, आपके हस्बैंड को कुछ तकलीफ़ है, ये सारी कहानी मैं अपना रियल बता रही हूँ, मैं अपनी बता रही हूँ कि अगर आप लोग को पता है कि मेरे हस्बैंड को मेजर प्रॉब्लम है और मुझे सही में मदद की ज़रूरत है, तो आ, मतलब ऐसे कुछ रिलेटिव लोग ने गुट बना लिया है। पता देखिए सभी को है, छः महीने सात महीने से सभी एक एक को पता है, लेकिन वो सब लोग बस मुझे झुकाना चाह रहे हैं, मुझे झुका के कि तुम मुंह खोल के बोलो कि भाई मुझे मदद की ज़रूरत है। और जैसे मैं बेटी को छोड़ के बार बार हॉस्पिटल जाती हूँ हस्बैंड को लेके, तो भाई तुम बोलो कि भाई मेरी बेटी को रखो, क्योंकि मेरी बड़ी बेटी का कॉलेज छूट रहा है, उसकी पढ़ाई बहुत डिस्टर्ब हो रहा है, वो बहुत परेशान है। तो मैं जाके रिलेटिव को बोलूँ कि भाई मेरी बेटी का लाइफ ख़राब हो रहा है, मेरी बेटी को रखिए, मेरी बेटी को मदद करने के लिए कोई नहीं है। या अगर हॉस्पिटल में मैं अकेले परेशान हूँ, अकेले जाती हूँ या मुझे ब्लड की ज़रूरत है, तो मैं एक एक लोग को ढोल बजा के, कार्ड बजा के एक एक लोग के मैं पैर पड़ूँ, मैं गिड़गिड़ाऊँ कि भाई मेरे पति को बचा लीजिए, मेरे पति को बचा लीजिए। मतलब बचाना डॉक्टर को है और भगवान को है, वो दोनों अपना अपना काम कर रहे हैं। जो होगा वो देखिए वक्त बताएगा, वक्त का इंतज़ार कीजिए, अपने आप रिजल्ट आना ही आना है। लेकिन इस बीच में जो कुछ रिलेटिव है जो मतलब चाहते ही नहीं हैं कि मैं अपने मिशन में कामयाब हूँ। जितना ही मैं चाहती थी, जो मेरी ज़िंदगी की सोचिए सबसे बड़ी गलती थी कि मैं इस छः सात महीने में अपने हस्बैंड की खातिर, क्योंकि मैं बार बार बोली मेरे हस्बैंड सोशल थे और बहुत लोगों से हंसना बोलना खाना पीना उनका नेचर था, तो मैं चाहती थी कि हो सकता है एक सेकंड मान लीजिए किसी वजह से अगर उनका लास्ट टाइम ही चल रहा हो, खैर अब तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई, मैं बार बार इस चीज़ को क्या दोहराऊँ। तो मेरी जो सोच थी एज अ वाइफ, मैं चाहती थी कि मतलब मेरे हस्बैंड के साथ लोग टाइम स्पेंड करें और खाना खाए, पिए, घूमे, जो मतलब था, चाहे वो अपने फैमिली मेंबर के साथ जो क्लोज उनका रिश्ता है, चाहे दोस्त, चाहे जो भी हो, एक्स वाई जेड जो भी हो, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाह रही हूँ। मैंने वो कोशिश किया, वो सही बोलूँ तो मेरी लाइफ की सबसे बड़ी गलती थी, सबसे बड़ी गलती। आज मैं भगवान के आगे हूँ, ये गलती आप लोग कभी मत कीजिएगा। सच में अगर आपके अपने नहीं हैं तो आप भले ही आप या आपके अपने ख़त्म होने वाले होंगे तो भी वो घमंड से आपको नीचे ही दिखाने की कोशिश करेंगे, सच में आपको मदद नहीं करेंगे। कभी नहीं चाहेंगे कि आप आप या आपके फैमिली मेम्बर जो बीमार है वो ठीक हो जाए या नॉर्मल रिश्ता हो जाए। ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी जो मैंने हस्बैंड के तबीयत को लेके मैंने सभी से कह दिया या मैंने यूट्यूब पे आके मैंने बोल दिया। मुझे बस एक आस थी कि जो पहले हुआ सो हुआ, आ, कम से कम ऐसे टाइम पे सब लोग एक होके मेरे हस्बैंड को मोटिवेट करें, मेरे हस्बैंड को इलाज के लिए प्रेरित करें और अगर भगवान ने चाहा तो वो ठीक हो जाएंगे, क्योंकि वो हॉस्पिटल तक पहुंच ही नहीं पा रहे थे। लेकिन खैर बहुत लेट हो गई, सच में नहीं लोगों ने साथ दिया और दूर-दूर के लोग भी चाहते तो बहुत कुछ इस केस में हेल्प कर सकते थे। लेकिन मैं सच में कह रही हूँ कि दूर के लोग भी आपके, जब आप फंक्शन करेंगे, जब आप खुश रहेंगे, जब आप कहीं घूमने फिरने जाएंगे, मतलब जब आपका अच्छा दिन होगा, तब आपके दूर के जो रिलेटिव है वो लोग भी आपके साथ देंगे। लेकिन अगर आप तकलीफ़ में हैं, आप अगर परेशान हैं, सच में आपको मदद की ज़रूरत होगी तो सच में कोई नहीं आएगा। मतलब एक तरफ देख लीजिए, मैं कई वीडियो बनाई, भगवान बहुत ही ज़्यादा मेहरबान है। भगवान अगर आज मेरे हस्बैंड तैयार हो जाएं, आज एम्स के डॉक्टर, दिल्ली के सर्जन डॉक्टर से मेरी डायरेक्ट बात हो रही है, वो आज ऑपरेशन कर दें, लेकिन दूसरी तरफ अ, क्या हो रहा है, मेरे हस्बैंड क्यों नहीं जा रहे हैं, वो क्यों ज़िंदगी छोड़ना चाह रहे हैं, वो इस ज़िंदगी से क्यों नहीं खुश हैं, यही सारे, ये सारे जो रिलेटिव का नेचर जो देख रहे हैं, सही बोलूँ वो ऐसे ज़िंदगी जीना ही नहीं चाह रहे। मैं और भी डिटेल में वीडियो लाऊंगी कि मेरे हस्बैंड आखिर सब कुछ होते हुए, कसम से कह रही हूँ, भगवान के आगे हूँ, मुझे किसी मिडिल क्लास के हिसाब से मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं है और ना मैं हस्बैंड से उम्मीद कर रही हूँ कि मेरे हस्बैंड काम करे और मुझे घर भरे। नहीं, जो पोजीशन है, अगर लाखों भी कमा रहे होते तो भी मैं हस्बैंड से कहती कि भाई पहले इलाज कराइए, नहीं कमा के दे रहे हैं तो भी बस मैं चाह रही हूँ कि बस आप इलाज करा लीजिए। लेकिन मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट की लोगों को बता के।
और ये लोग जो है ना, सही बोलूँ, मेरे से डायरेक्ट तो बात नहीं करते हैं, जबकि पता सभी को है, सभी मेरा वीडियो देख रहे हैं। छः महीने से मैं लगातार वीडियो सिर्फ इन्हीं लोगों को सुनाने के लिए वीडियो बनाती हूँ। मैं कोई यूट्यूबर नहीं बनना चाह रही हूँ। अभी जो मेरा मिशन है सिर्फ हस्बैंड को बचाना है, लेकिन मुझे पता है कि एक एक वीडियो ऐसे लोग जो मेरे रिलेटिव हैं वो सब देखते हैं, सबको पता है कि हम किस तकलीफ़ से गुजर रहे हैं। लेकिन आज जो मैं वीडियो बना रही हूँ, सच बोलूँ, मैंने किसी से जो जो हुआ, जो मतलब मैंने दो ढाई साल से कह रही हूँ कि सेम यही केस मेरा डिलीवरी के टाइम पे भी हुआ था। मुझे हेल्प की ज़रूरत, मुझे क्या, मुझे बता दीजिए किस लेडीज़ को डिलीवरी के टाइम पे मदद की ज़रूरत नहीं होती है। कोई एक सैंपल ला के मुझे दे दीजिए जिन्होंने सिर्फ हस्बैंड वाइफ अकेले रह के उन्होंने डिलीवरी भी कर लिया, वो भी ऑपरेशन से। खासकर हस्बैंड मतलब इतने डरपोक कि हॉस्पिटल ही नहीं जाना चाहते और छोटे बच्चे को भी उठा नहीं सकते हैं। मुझे बता दीजिए कि ऐसे लेडीज़ कैसे अपने आप को मतलब डिलीवरी करवा लेगी और बच्चे को संभाल लेगी। लेकिन चलिए, जो भी भगवान की कृपा थी वो सब भी हो गया। उसके बाद आप पिछले साल देखिए, जब मेरा हाथ टूटा उस टाइम भी मैं एक एक वीडियो बनाई कि मतलब देखिए, छोटी मोटी प्रॉब्लम हर एक के लाइफ में होती है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि नहीं होती है, थोड़ी बहुत झगड़ा भी होता है, प्रॉब्लम भी होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपके रिलेटिव अगर कोई मेजर प्रॉब्लम में फंस गया है और आप उसे नज़रअंदाज कर रहे हैं, आप ऐसा शो कर रहे हैं कि हमें तो पता ही नहीं है, जबकि आपको अच्छे से पता है। खासकर जब बार बार बोल रही हूँ कि भाई मेरे हस्बैंड को कुछ भी हो सकता है, उसके बावजूद भी अगर कान में रुई डाले तो हैं कि भाई वो दिखा सो ऐसे कर रहे हैं कि हमें कुछ नहीं पता है, जबकि उनको सब कुछ पता है। तो मैं ऐसे लोग को बोलना चाह रही हूँ कि आप धरती के लोगों को तो ये कह सकते हैं अभी, या मेरे हस्बैंड को कुछ हो जाएगा तब कि भाई हमें तो कुछ पता ही नहीं था, हमें तो कुछ बताया ही नहीं, तो हम कैसे मदद करते। लेकिन लेकिन ध्यान से ज़रा सुनिएगा, ऊपर वाले के पास वीडियो तो सारे रिकॉर्ड है ही मेरे, लेकिन ऊपर वाले के पास इससे भी बड़े बड़े कैमरे लगे हुए हैं जो मेरी आवाज़ उन तक पहुंच रही है, और ऊपर वाले को पूरा का पूरा पता है कि मैं शोर मचा रखी हूँ, मैं परेशान हो रखी हूँ कि भाई मेरे हस्बैंड को बचा लो। बचाएंगे ऊपर वाले, वो अपना काम कर रहे हैं। क्या मेरे ज़िंदगी में लिखा है, मेरी बेटियों के साथ क्या होना है, सब कुछ लिखा हुआ है। और, और ये ज़रूर मैं बोलूँगी, आज अगर मेरे हस्बैंड ख़त्म होने के मूड में है, पूरी प्लानिंग बना रखे हैं कि भाई मुझे इलाज नहीं कराना, तो ये कुछ रिलेटिव की वजह से ही, क्योंकि सच में दुनिया सच में जीने लायक नहीं होती है। सच में कुछ लोगों की वजह से, सिर्फ चंद लोगों की वजह से इंसान टूट जाता है। खासकर अपने जब आपके ऐसे होंगे ना, दुनिया भले ही बहुत अच्छी है, सही बोलूँ, मैंने बोला ना अभी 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 मैंने बोला कि सर्जन डॉक्टर तक सोचिए मेरी बात हो रही है बिना किसी अप्रोच के, और बाहर के लोग मुझे बहुत दुआ दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा, बहुत सपोर्ट मुझे कर रहे हैं। मैं इतनी अनलक्की नहीं हूँ, सही बोलूँ तो मैं बहुत ज़्यादा लक्की हूँ बाहर के मामले में, बहुत ज़्यादा। सिर्फ कुछ अपने लोगों स्वार्थ में डूब कर मेरे साथ ऐसे कर रहे हैं और इससे क्या मिलेगा मुझे बिल्कुल भी नहीं पता। तो टूट तो देखिए मेरा एक दो साल के वीडियो देखिएगा, मैं खुद भी जीना नहीं चाहती थी ऐसे लोगों के बीच में, और वही गलती आज मेरे हस्बैंड कर रहे हैं। लेकिन मैं आप सभी से कहना चाह रही हूँ, जो भी मैं या मेरे हस्बैंड जो गलती कर रहे हैं, अपनों के चक्कर में जो अपना ही शरीर बर्बाद कर रहे हैं और खुद ही ख़त्म होना चाह रहे हैं, प्लीज़ प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ, आप अपनों की वजह से पर्सनल लाइफ बर्बाद मत कीजिए। अगर भगवान ने आपको बच्चे दिए हैं, भले पैसे दिए ना दिए हों, प्रॉपर्टी दिए ना दिए हो, ज़िंदगी है तो आप हस्बैंड वाइफ और बच्चे, बच्चे की खातिर आप अपना ध्यान रखिए, अपना इलाज करवाइए। और एक सबसे बड़ी बात है कि एक आप गुमनाम की ज़िंदगी जी, जी जीने की कोशिश कीजिए। मैं हस्बैंड से यही कह रही हूँ कि मतलब अगर आप सबके लिए ख़त्म हो रहे हैं ना, आप ख़त्म हो जाइए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बस आप इलाज करवा लीजिए और उसके बाद भगवान ने सांस दिया, ठीक हो गए तो हम लोग यहाँ से बहुत दूर बहुत दूर चले जाएंगे और बिल्कुल अपनी एक गुमनामी ज़िंदगी जिएंगे, हस्बैंड वाइफ दोनों बच्चे। लेकिन पता नहीं मेरे हस्बैंड इतना टूट गए हैं, क्यों ऐसा कर रहे हैं कि वो, उनका कहना है कि मेरी शादी जब से हुई तकलीफ़ ही तकलीफ़ मिला है, तो उनका कहना है कि अगर वो ख़त्म हो जाएंगे तो उनके अपनों ने जो मुझे जो भी तकलीफ़ दुख दिया है तो शायद मैं भूल जाऊंगी और यहाँ से जाके एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करूंगी। तो सही बोलूँ, चाहे मेरे हस्बैंड ये आ, सोचना है या दुनिया के जो भी हस्बैंड सोच रहे हों कि मैंने वाइफ को बहुत तकलीफ़ दिया है, अब कुछ नहीं हो सकता है, अब मेरा जाना ही ठीक है, तो ये गलती मत कीजिएगा। ये गलती मैं एक साल पहले मैं भी कर रही थी, छोटी बेटी को जन्म देने के बाद जो भी मेरे अपनों ने डिलीवरी के बाद जो मेरे साथ किया, मैं सही बोल रही हूँ कि मैं सच में ख़त्म होना चाह रही थी, कसम से बोल रही हूँ। एक एक वीडियो रिकॉर्डिंग है और मेरा एक एक रिपोर्ट गवाह दे रही है कि मैं सच में ऐसे ज़िंदगी नहीं जीना चाह रही थी। भगवान के आगे हूँ मैं, ना लालच में हूँ, ना मुझे किसी की पैसे की ज़रूरत है, ना प्रॉपर्टी की ज़रूरत है, ना मुझे कोई समय भी ना दे, लेकिन जो जो गलती हम लोग ने किया ही नहीं है, वो जो लोग एक गुट बना के, जो टीम बना के जो लोग हमारे बारे में बात करते हैं और हमें जानबूझ के नीचे गिराना चाह रहे हैं, सबके सब जानबूझ के चाह रहे हैं कि मैं पैर पड़ूँ, तो देखिए भगवान सच्चे भक्त को गिरने नहीं देते। ये आप सब जानते हैं कि भगवान परीक्षा ज़रूर लेते हैं, बहुत टफ। मैं आज की डेट में कुछ सालों से बहुत ज़्यादा टफ परीक्षा दे रही हूँ और पास भी हुई हूँ, झूठ नहीं बोलूँगी, ज़्यादा लालच नहीं करनी चाहिए। यही भगवान 2017 से ही मेरे हस्बैंड को बचा रहे हैं। मैं आपको बता दूं, मैं अलग से वीडियो लाऊंगी कि जब मेरी बेटी बड़ी वाली 15 साल की थी और मेरे हस्बैंड का ऐसा केस हो गया था कि मैं 15 साल में उसको शादी करवाना चाह रही थी गांव में, क्यों इलीगल, क्योंकि शहर में हो नहीं सकता था, ताकि मेरे हस्बैंड कम से कम अपनी एक ही मेरी बेटी उस टाइम पे थी कि बेटी की शादी देख ले। और सभी रिलेटिव को पता था कि मेरे हस्बैंड प्रॉब्लम में है। आप यकीन नहीं करेंगे, वो सारा सॉर्ट आउट भी भगवान ने किया और आज भी ऊपर वाले की ही।